बॉलिवुड आक्ट्रस श्रीदेवी की फिल्म मॉम साथ जुलाई को रिलीज हो रही है ये उनकी करियर की 50 वे साल की 300 वी फिल्म है रियर लाइफ में श्रीदेवी दो बेटियों जान वी और खुशी कपूर की मा है जो बोनी कपूर से शादी के बाद हुई वैसे एक समय वो भी आया था जब मिथुन चक्रवर्थी को खुश करने के लिए श्रीदेवी ने बोनी कपूर को राखी बादी थी उस वक्त मिथुन और श्रीदेवी के अफेर ने खूब सुर्खियां बटोरी थी श्रीदेवी से मिथुन का अफेर 1984 में फिल्म जाग उठा इंसान के सेट पर शुरू हुआ था उस वक्त मिथुन शादी शुदा थे कई रिपोर्ट्स में ये दावा किया गया है कि 1985 में श्रीदेवी ने मिथुन से गुपचुप शादी की थी और 1988 में वो अलग हो गए रिपोर्ट्स के मताबिक मैगजीन को दिये एक इंटर्व्यू में मोना कपूर ने खुलासा किया था कि मिथुन को अपने प्यार का यकीन दिलाने के लिए श्रीदेवी ने उनके एकस हस्बंड बोनी कपूर की कलाई पर राखी बांधी थी तब श्रीदेवी ने मिथुन से ये भी कहा था कि उनके और बोनी की बीच कुछ भी नहीं चल रहा है कहा जाता है कि मिथुन को इस बात की भनक लग चुकी थी कि श्री देवी बोनी के close हो रही है इस वजह से बोनी और मिथुन के बीच भी दूरियां आई थी इसलिए श्री देवी बोनी कपूर को रा की बांधने के लिए भी तयार हो गई थी अभी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चट पटी नियूज देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई